तो आज की जो अपडेट है वो है 36 गट विधान सभा की तरफ से जो की रिपोर्टर पोस्ट के लिए निकाली गई है दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए है इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजो बेल आइकन को प् पॉस्ट नेम रिपोर्टर है ठीक है 36 गट विधान सभात सची वाले की तरफ से यह वैकेंसी आई है स्टार्टिंग डेट की इसमें हम बात कर लेते हैं तो यह 5 मई 2020 से फॉर्म फिल अप होना स्टार्ट हो चुका है लास्ट की बात का है तो 30 मई 2020 यानि 30 मई तक आ फॉर् रखी गई है अगर अप्लिकेशन फी की बात कर लेते हैं तो जेनरल कंडिडेट के लिए 350 रूपीज रखा गया ओवी सी के लिए 250 रखा गया एस्ट और पीच कंडिडेट के लिए 200 रखा गया है पेमेंट जो है आप डेविट कार्ड केडिट कार्ड नेट बैंक या फिर चलान से कर सकते हैं जोब लोकेशन की बात करें तो ये जोब लोकेशन आपका 36 कड में रहेगा आगे हम बात करते हैं एज लिमिट की तो एज लिमिट जो है एक जन्वरी 2020 को नसार आपका काउंट किया जाएगा उसके बाद मिनमम एज दिया है कि 21 यर्स आपका कम से कम होन आपका 45 यर्स यहां पर दिया हुआ है एज लिमिट में एज पर रूल जो भी गोबर्मेंट का रूल है उसका अंसार आपको एज लिमिट मिल जाएगा और दिहार ना कि कि यह 36 कर कंडिट को ही यहां पर रिजर्वेशन मिलेगा बात करतें नमबर और पोस्ट की तो यहां फ्रेकर एज थिख करर लेते हैं जरए यह अपका जेनरल के लिए 4 पोस्ट रखा गया और सट के लिए 4 पोस्ट है पे स्किनल की बात करें तो मिल जाए जक पनैजा क्डै की की बात करें तो काफी बड़िया के लिए 5 чуд recruitment और Hindi stenography test from recognized board or institute and having stenography minimum speed of 140 word per minute in Hindi. अब इस eligibility criteria में आते हैं तो आप इस form को जरूर apply करें, काफी बढ़िया वेकेंसी है, उसके बाद बात करें, selection will be based on, तो selection जो होगा आपका किस तरह किया जाएगा, तो skill test लिया जाएगा, उसके बाद आपका interview हो लिया जाएगा, तो दोस्तों आज के update में बस इतना ही, अगर वीडियो अच्छा लागा हो तो like जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ share जरूर करें, और नह चनल पे तो subscribe कर लिजो, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, और जितने भी link है, वो सारे के साथ discussion ने दिये हुए, वहाँ जाके आप apply कर सकते हैं, या फिर official notification भी download करके, पुरा का पुरा पढ़ सकते हैं, वहाँ से, तो दोस्तों इसी तरह के पल-पल के update के लिए, आप QS Education Tutorial पे बने रही है, thanks for watching this video.